हाई फ्रेंड्स कैसे हैं स्वागत आपका हमारी यूट्व ट्रेन में जैसा कि इस स्क्रीन पर हमें गिवन है एक्स की वेल्यू एक्स की वेल्यू एक्स की वेल्यू गिवन है 11 तुद पावर 11 और वाई की वेल्यू हमें गिवन है 2 तुद पावर 12 तो हमें क्यूशन में 88 तो एट और उसकी पावर 88, ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर हम जानते हैं, यह दिक यूशन में हमें गिवन हैं, A इंटो B और उसकी पावर C दे रखी है, तो यहाँ पर हम इसको open कर सकते हैं, A to the power C और into B to the power C, तो यहाँ पर हम इस टर्म को हम लिख सकते हैं, दोस्तों, 11 to the power 88 into 8 to the power 88 ठीक है दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार लिख सकते हैं next step में हम लिखेंगे दोस्तों 11 to the power 88 डोट 8 to the power 88 ठीक है दोस्तों अब यहाँ पर दोस्तों 11 to the power 88 तो power को हम split करेंगे 11 to the power 11 into 8 लिख सकते हैं 88 को into अब यहाँ पर 8 है तो 8 को क्या लिख सकते हैं 2 to the power 3 और 88 को क्या लिख सकते हैं यहाँ पर 4 into 22 ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर हम जानते हैं कि power यह लिख पी की है q into r तो उसको लिख सकते हैं दोस्तों p to the power q और break it close into r इस प्रकार हम इसको लिख सकते हैं तो यहाँ पर 11 to the power 11 into 8 इसको क्या लिख सकते हैं दोस्तों इसको लिख सकते हैं 11 to the power 11 break it close और power 8 into 2 to the power 3 और 4 को अंदर लेके आएंगे into 4 remaining क्या है 22 next step में हम लिख सकते हैं दोस्तों 11 to the power 11 और उसकी power 8 into 2 to the power 3 and 4 को क्या लिख सकते हैं दोस्तों 3 into 4 यह हो गया हमारे पास 12 और यहाँ पर power कितनी है 22 अब दोस्तों यहाँ पर हम जानते हैं 11 to the power 11 को क्या लिख सकते हैं x और 2 to the power 12 को क्या लिख सकते हैं y तो यहाँ पर लिख देते हैं x और उसकी power 8 into 2 to the power 12 को क्या लिख सकते हैं y और उसकी power 22 तो इस प्रकार दोस्तो हमारे पास 88 to the power 88 की जो value आई है क्या यह x की term में और y की term में x to the power 8 into y to the power 22 जो कि हमें इस question में find out करना था दोस्तो दोस्तो वीडियो helpful लगाओ तो हमारे जन को subscribe और इस वीडियो को like करना नहीं भूले Thank you, thank you so much for watching